नमस्कार सभी को, आज हम लेकर आएं Special Theory of Relativity का Part 2 जैसे कि मैंने पिछले lecture में कहा था कि हम अगले lecture में Frames of Reference की Study करेंगे तो let me first of all discuss की Frame of Reference होता क्या है इसको समझने के लिए कि let us imagine a situation मान लीजिए कि आप अपने किसी एक रिष्टेदार के यहां जा रहे हैं और आपको उस रिष्टेदार का घर पता नहीं है आप उस शहर में जाके एक bus stop पे या रेजवे स्टेशन पे कहीं पे उतर गए है आपने अपने रिष्टेदार को call की है कि मैं यहां उतर गया हूँ और मैं इस चॉंक, let us suppose कि XYZ कोई चॉंक है आप उस चॉंक पे उतर गए है तो वो परसन आपको कहेगा कि वही XYZ चॉंक के पास ही आप खड़े रहे हैं वहां से आप left turn लीजिए देखो वो जो चॉंक है, that is a reference point जहां से आपको अपनी journey start करनी है और अगर मुझे आपका distance measure करना है तो मैं उस point से आपके distances को measure करूंगी यानि कि उस reference point से आप कितनी दूर जा रहे हैं इसको measure करने के लिए I will need one line along that direction जिस line को मैं एक axis करूंगी फिर कुछ देर left चलने के बाद आपका रिष्टेदार कहेगा कि आप right turn ले लीजी मतलब आप इस direction में चलना शुरू कर देंगे लेकिन मैं distances measure कर रही थी इस direction में तो उसी point से इस direction में distances measure करने के लिए I will need a second line यानि कि मुझे दो lines इस directions में चाहिए ताकि मैं आपके distance को आपकी location को measure कर सकूँ उसके बाद आपका रिष्टेदार आपको कहता है कि आप stairs चड़के उपर आ जाईए यह हमारा घर है जब आप ऐसे उपर चड़ना start करेंगे तो मुझे इस direction में भी एक line की जरूरत पड़ेगी that means मुझे तीन lines की जरूरत पड़ेगी और जो यह तीन lines है इनको हम coordinate axis बोलेंगे जो point है उसको हम बोलेंगे origin तो यह जो point है यह तीन lines है यह जो सारा system है this is termed as frame of reference अगर मैं classification की बात करूँ की frame of reference की कि इतने types होती है जैसे ही हम types word की बात करते है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में यह question आना चाहिए कि वो types किस basis पे है what is the criteria to classify that frame of reference देखे classification का हमेशा एक criteria होता है classification मतलब categorization की आपने उसको different different parts में categorize करना है जैसे मानले जी आप किसी school college में पढ़ते हैं और आपकी class के sections divide किये जाने है तो आपके teachers या administration क्या करते हैं उनके पास बहुत सारे तरीके होते हैं वे odd even role numbers को भी अलगलग कर सकते हैं they can make sections on the basis of admissions कि in 50 students का admission पहले हो गया है in 50 का बाद में हुए यह एक section में यह दूसरे section में है या boys girls के लगलग sections बनाए जा सकते हैं कुछ mentality basis पे बनाते हैं कि यह हमारे toppers है यह हमारे average students है तो इस तरह से सब के पास एक basic criteria होता है categorization करने का अब इनी lines के basis पे अगर मैं frames of reference को categorize करूँ कि कि कितनी lines ले रहे हैं कितनी angles consider कर रहे हैं उसके basis पे जो यह frame of reference है these are of three types इन में से जो first type है और जो second type है वो है plane polar coordinate system और जो third type है वो है spherical polar coordinate system इनकों आप बैसे पने पिछले semester में पढ़के आ चुके हैं फिर भी थोड़ा सा idea में दे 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 हैं जो cartesian coordinate system है यह सबसे पहले आया था एक famous mathematician रहे हैं descartes जिन्हों ने यह frame of reference cartesian systems coordinate system यह सारा concept हाम लोगों को दिया descartes क्या थे कि बड़े lazy किसम के इंसान वो थे दिन में 10-10-11-11 बजे तक वो सोई रहते थे उनको बैट से हीलाना मुश्किल हो जाता था so once upon a time he was lying in his bed it was you can say late morning but still he was in his bed जैसे आपको आप सर्दियों में लेटे होते हैं आपको आपकी मदर बार बार उठाती है उठ जाओ उठ जाओ उठ जाओ आप आलस में पढ़े रहते हैं sort of ऐसे ही descartes was lying in his bed and he saw a fly in his room उनको एक मख्य अपने room में उड़ती हुई नजर आई और वो मख्य जाके उस room के चट पर बैठ लिया descartes ने सोचा कि ये मख्य मुझसे कितनी दूर है he was lying on bed और मख्य जो थी वो चट पे थी तो उन्होंने उसी वक्त अपने माइन में एक frame तियार कर लिया कि मैं जहां पे वो है वो सपोस औरीजन हो गया वहां से इस direction में वो इतनी दूर है इस direction में वो इतनी दूर है इस direction में वो इतनी दूर है तो यही सब कुछ सोचते हैं उन्होंने ये जो Cartesian coordinate system है कि origin है, ये x-axis है, ये y-axis है, ये z-axis है ये जो सारा system था descartes ने bed के अंदर ही हमें provide कर दिया जो plain polar coordinate system है इसके अंदर 8-axis के along symmetry होती है बाकी दो के अंदर variations होती है आर और थीटा की form में इसके अंदर हम measurements करती है Cartesian coordinate system में x, y, z की form में measurements होती है और spherical coordinate system में आर, थीटा और 5 इस term में measurements होती है relativity के अंदर इन systems को understand करना और इस सब को correlate करना that is very necessary On the basis of, अगर मैं बात करूँ कि Newton's laws कि Newton's के law according, अगर हम classification खरे frames of reference की, तो हो दो type के frames of reference होते है inertial frame of reference and non-inertial frame of reference जिसके basis पे हमारी pool relativity work करती है अगर मैं बात करूँ कि inertial frames क्या है या non-inertial frames क्या है inertial frames के अंदर क्या होता है कि Newton भाई साब का जो पहला law है कि force 0 तो acceleration 0 ये valid होता है क्या था Newton का first law? जो उसको हम law of inertia भी बोलते हैं क्या था वो कि अगर किसी body के उपर external force 0 है तो body अगर state of rest में है तो वो उसी में रहना चाहती है state of motion में है तो उसी में रहना चाहती है इस frame के अंदर हमेशा valid रहता है इसी से इसका नेव inertial पड़ा है कि इसके अंदर laws of inertia हमेशा valid रहते है जो non-inertial frame of reference है इन frames के अंदर law of inertia Newton का first law valid नहीं है अब यह कैसे पता चलेगा कि अगर f external 0 है acceleration 0 हो भी सकती है नहीं भी हो सकती अब यह कैसे पता चलेगा कि acceleration 0 है नहीं है Newton law valid हो रहा है नहीं हो रहा तो सीधी इसी बात है कि अगर अगर अमारा frame of reference rest पे है या constant velocity से आपका frame चल रहा है तो हम उसे कहेंगे inertial frame मतलब frame at rest और frame in uniform motion उसको हम क्या बोलेंगे inertial frame of reference और जो frame rest में नहीं होगा accelerated frame of reference और de-accelerated frame of reference उसको हम क्या बोलेंगे non inertial frame of reference यानि कि जो frame constant velocity से चलता है for example एक bus जा रही है रोड के उपर constant velocity से ही जा रही है suppose वो 50 km पर आकी speed से जा रही है तो उसको हम inertial frame मान सकते हैं सकते हैं मान सकते हैं it is not inertial फिर non inertial के अंदर अगर वही चलती हुई bus suddenly driver brakes लगानी शूरू कर दे या वो bus rest पे थी और suddenly accelerate होनी शुरू हो जाए तो वो bus क्या बन जाएगी non inertial frame of reference क्योंकि ऐसी bus में मान लीजिए आपने एक ball रखी हुई है और वो ball भी rest पे है आप भी bus के अंदर rest पे है bus भी rest पे है उस time पे bus क्या है inertial frame है आप उस ball को कोई भी जर्क देंगे कोई भी force देंगे वो उससे चलना शुरू कर देगी वो rest पे थी तो वो rest पे ही थी जब तक आपने force नहीं लगाई यानि कि force 0, acceleration 0 लेकिन अगर वही bus चलना शुरू कर दे तो एक दम से जट bus के लगे उस acceleration की बज़ा से जो bus के अंदर acceleration आई उसकी वज़ा से वो बोल के अंदर भी थोड़ी movement आ जाएगी लेकिन आपने कोई force बोल के उपर नहीं लगाई है that means आपकी force 0 मोने के बावजूद भी एक acceleration उस बोल में produce हो गई due to frame और वो frame कौन सा है non-inertial frame of reference तो ये था सारी की सारी story frame of references की sometimes इसमें एक question exam में पूछ लिया जाता है कि is earth inertial frame of reference आप से ही पूछा जाए कि earth inertial frame है या नहीं है देखो जो earth है वो उसके पास दो टाइप की motions है rotational motion around the sun axis and revolution around the sun और जो जब circular motion आ जाती है तब acceleration is definitely there क्योंकि centripetal acceleration के बीना कोई भी object circular motion में move कर ही नहीं सकता और acceleration है तो frame inertial नहीं हो सकता मतलब जो earth है वो ना तो rotation के according inertial frame है ना ही revolution के according inertial frame है हाँ बट अगर आप उसकी acceleration calculate करें in rotational motion या revolution जो कि आप इछले semester में करके आचुके हैं वो value बहुत ही small आती है 10 to the power minus 3 10 to the power minus 2 meters per second square बड़ी small value वो आती है इतनी small value को being present on earth हम neglect कर लेते हैं और हम को earth को inertial frame हम मान लेते हैं being present on earth हम earth को inertial मान लेते हैं बट actually earth is non inertial frame of reference तो बात next lectures में हम करेंगे special theory of relativity की again जिसके अदर हम ये बात करेंगे कि जो special theory of relativity है it deals with inertial frames of references जो Einstein बड़े एक महान scientist हुए है उन्होंने दो theories of relativity दी थी special theory of relativity and general theory of relativity special theory of relativity वो theory है rest and motion की जो deal करती है inertial frames के साथ और जो general theory of relativity है rest and motion की वो deal करती है non inertial frames of references के साथ तो next in upcoming lectures में हम deal करेंगे special theory के अगले portions के साथ जिसमें हम हमेशा inertial frames of references की ही बात करेंगे non inertial की बात करेंगे general theory of relativity में so this was all about frames of references thank you, shukriya, take care, bye